अगर आपके साथ कोई भी ऐसा इंसिडेंट होता है, आप तुरंत 112 पे कॉल करिए, थाना के सीयूजी नंबर पे कॉल करिए और इस घटना को दबाइए मत। आपके पास कॉल आ रहा है कि आप सोच रहे हैं मैं खुद ही मैनेज कर लूँगा, नहीं है।
साइबर अपराधी नए नए तरीके ईजाद करके लोगों की गाढ़ी कमाई को चूना लगाने में जुटे हैं। अब उन्होंने एक नया तरीका ईजाद किया है जिसको डिजिटल किडनैपिंग बताया जा रहा है। डिजिटल किडनैपिंग आखिर होती क्या है वो हम आपको समझाते हैं। दरअसल आपके फ़ोन पर एक कॉल आएगी और उस कॉल पर सामने वाला जो कॉल करने वाला व्यक्ति ये कहेगा कि आपका जो बच्चा है उसने कोई घटना कर दी है या फिर उसने कोई एक्सीडेंट कर दिया है और वो हमारे कब्ज़े में है। पीछे से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए कुछ रोने की आवाज़ें भी आएंगी, मारने पीटने की भी आवाज़ें आएंगी और पेरेंट्स को पूरी तरह से धमकाया जाएगा और उनको ये फील करवाया जाएगा कि वाकई में उनका बच्चा जो है वो उनके कब्ज़े में है। और इसी चीज़ का फ़ायदा उठाकर जो साइबर अपराधी हैं वो पेरेंट्स को टॉर्चर करते हैं और एक अकाउंट नंबर उनसे शेयर करते हैं और उस अकाउंट नंबर के अंदर वो पैसे को ट्रांसफ़र करवा लेते हैं। Saharnpur में अभी तक डिजिटल किडनैपिंग के दो मामले अभी तक सामने आ चुके हैं। उनमें भी ठीक ऐसे ही किया गया। एक अब्रोड में बच्चा पढ़ता था, उसके पेरेंट्स को कॉल की गई और पेरेंट्स को धमकाया गया और उनसे करीब ढाई लाख की राशि जो है वो अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र करवा ली है। डिजिटल किडनैपिंग एक नई चीज़ जो है वो ईजाद की गई है। AI के ज़रिए वो लोग कॉल करते हैं, कभी वो व्हाट्सअप से कॉल करेंगे, कभी वो जनरल नंबर से कॉल करेंगे और कहीं ना कहीं पेरेंट्स पर एक बड़ा दबाव बनाएंगे। पीछे से रोने चीखने की आवाज़ें आती हैं, लगता है सबको कि शायद वाकई में उनका जो बच्चा है वो या तो किसने किडनैप कर लिया है या फिर किसी घटना में उसको पकड़ लिया है और उसको छुड़वाने के लिए वो उनके सामने मजबूर हो जाते हैं और जो अकाउंट्स उनके द्वारा दिए जाते हैं उनमें वो पैसा ट्रांसफ़र कर देते हैं। ढाई लाख रुपए की राशि एक व्यक्ति द्वारा ट्रांसफ़र की गई है और करीब एक लाख उनचास हज़ार की राशि जो है वो दूसरे व्यक्ति द्वारा ट्रांसफ़र की गई है। ये दो शिकायत तो सिर्फ अभी लिखित में यहाँ पर पहुंची है। इसके अलावा अन्य कई मामले हैं जो पेरेंट्स कहीं ना कहीं शर्म के मारे यहाँ तक आ नहीं पाए। डिजिटल किडनैपिंग से कैसे बचा जाए और कैसे इन साइबर फ्रॉड से काबू पाया जाए, इसको लेकर Saharnpur की जो साइबर टीम है वो लगातार लोगों को जागरूक करने का काम भी कर रही है। इसके अलावा हेल्पलाइन नंबर भी दिए गए हैं। साइबर हेल्पलाइन नंबर है 1930, इस पर भी आप शिकायत कर सकते हैं। इसके अलावा जो एक नीचे एक वेबसाइट दी गई वहां पर भी जाके आप अपनी शिकायत जो है वो दर्ज करवा सकते हैं। इसके अलावा बड़ी बात यह है कि आपको जागरूक होना होगा। कोई अनवांटेड नंबर यदि आपके पास आता है तो आपको उस नंबर पर अगर कोई कॉल आती है तो एकदम से ही उसकी बिना तस्दीक किए बिना कोई कदम ना उठाएं, पुलिस को जानकारी दें। साथ ही साथ अगर कोई ये कहता है कि आपका बच्चा उसने उसके पास है तो कम से कम आप अपने बच्चे को देखें कि वो उस वक्त कहाँ पर है, क्योंकि ये जो साइबर ठग हैं वो किसी ना किसी तरीके से ही आपको मजबूर कर देंगे और आपसे जो आपकी मेहनत की कमाई है उसको कहीं ना कहीं ठग लेंगे। यहाँ पर साइबर टीम के ही कुछ अधिकारी जो हैं थाने के अंदर, उनसे बात करेंगे। इस तरह के अभी तक बताया जा रहे हैं दो केस Saharnpur में सामने आए हैं, तो आप क्या कहेंगे, कैसे इनसे बचा जाए, कैसे आप लोगों को जागरूक कर रहे हैं?
सबसे पहले समाज को शर्म, हया, वाहवाही इन सब चीज़ों से बचना पड़ेगा। अगर आपके साथ कोई भी ऐसा इंसिडेंट होता है, आप तुरंत 112 पे कॉल करिए, थाना के सीयूजी नंबर पे कॉल करिए, एसएसपी साहब का सीयूजी नंबर है, एसपीसीटी साहब का, सबके नंबर है, सब वायरल हैं, सब आपको चौराहों पे सब पे लिखे मिल जाएंगे। इन पर तुरंत सूचना दीजिए कि मेरे साथ ये घटना घटित हुई है और इस घटना को दबाइए मत। आपके पास कॉल आ रहा है कि आप सोच रहे हैं मैं खुद ही मैनेज कर लूँगा, नहीं है। वो इस टाइप से हिप्नोटाइज कर देते हैं आपको, आपको भयावह कर देंगे कि आपके बेटे ने ये कर दिया, हम गोली मार रहे हैं, मारपीट की आवाज़ आएगी, बेटे के चिल्लाने की बैकग्राउंड में आवाज़ आएगी, जिससे आप पूरे साइकोलॉजी रूप से डिप्रेशन में चले जाएंगे। और उस डिप्रेशन में वो आपको ऑन वॉच रखते हैं कि आप अपना कैमरा वीडियो कॉल बिल्कुल ऑन रखेंगे, कहीं नहीं जाएंगे। ये है, अगर आपने यहाँ से वीडियो कॉल बंद कर दी तो मैं तुरंत मार दूंगा, आपके लड़के को इसी समय मार दिया जाएगा। तो उससे आप बिल्कुल भयभीत हो जाते हैं। इन चीज़ों से आपको बचना होगा। आपको उसी टाइम अपना दिमाग का काम करते हुए उस लड़के से भी संपर्क करना है। अगर आप उससे उसी समय कांटेक्ट कर लेते हैं तो सारी स्थिति यथास्थिति क्लियर हो जाएगी, आप पैसे देने से बच जाएंगे।
ठीक बात है, पूरा साइकोलॉजिकल अटैक जो है साइबर अपराधी कर रहे हैं और अब उन साइबर अपराधियों की जांच के लिए, उनकी तलाश के लिए साइबर टीम जो है वो लगातार वर्क कर रही है। बताया गया है कुछ लोग ऐसे हैं जो उड़ीसा में बैठकर फर्जी नंबर के जरिए इस तरह की घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं। काफ़ी लोगों को वो चूना लगा चुके हैं। अब से पहले कई अन्य कोई कोई कई अन्य तरीके के जो मामले सामने आते थे जिसमें वो किसी लिंक के जरिए या लोन दिलाने के जरिए वो लोगों की रकम हड़पा करते थे और या फिर हनी ट्रैप के जरिए। लेकिन अब जो डिजिटल किडनैपिंग है वो एक नया जो है वो चीज़ बनाई गई है। कई कॉल सेंटर्स जो हैं हैकर्स द्वारा बनाए गए हैं, जो साइबर अपराधी उनके द्वारा बनाए गए हैं, उन कॉल सेंटर्स पर बैठकर वो उन नंबरों को चिन्हित करते हैं और उन नंबरों पर कॉल करके उनके परिवार के लोगों को कहीं ना कहीं अपने कब्जे में बताकर उनसे एक मोटी धनराशि जो है वो वसूल करें। हम भी आपसे यही कहेंगे कि यदि आपके नंबर पर कोई अनवांटेड कॉल आता है तो यदि आप उसको रिसीव करते हैं तो कम से कम पहले तस्दीक करें कि जो कॉल करने वाला है वो आखिर कौन है, कोई फेक कॉलर तो नहीं है। और यदि आपका परिवार के किसी व्यक्ति के साथ वो अनहोनी की कोई बात कह रहा है तो कम से कम उस व्यक्ति से भी आप तस्दीक करें अपने परिजन से कि वो क्या ठीक है, क्योंकि Saharnpur में अब तक दो मामले सामने आ चुके हैं। ऐसा कोई अन्य मामला सामने ना आए, इसको लेकर हम आपको अभी से सचेत कर रहे हैं। TV9UP के लिए Saharnpur से विकास कपिल।